नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स। मेरे साथ vineeta hariharan हैं जो कि BJP की स्पोक्स पर्सन है। मोदी कैबिनेट तीसरी बार बन रही है और केरल में भी BJP ने एक सीट जीती है। केरल में बदलाव की आहट सुनाई दे रही है। हमारे साथ विनीता जी है। विनीता जी, केरल में भी एक सीट आई है और एक बदलाव दिख रहा है, क्या कहेंगी आप?
जी, जी, जी। बिल्कुल, केरल में जो बदलाव की जो लहर चल रही है अभी BJP की तरफ, मोदी जी की तरफ, मोदी जी के जो कार्यक्रम ज़मीन पे दिख रहे थे, तो हम भी बहुत काम किए हैं, दो साल आउटरीच किए हैं, घर घर जा गए हैं और सारे घरों में यही बोल रहे हैं कि हम मोदी जी के लिए तो वोट करेंगे ही करेंगे। तो मोदी जी की लहर और जो कैंडिडेट ने जीते हैं सुरेश गोपी, वो तो बहुत ही ज़्यादा एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी हैं और एक्टर भी रह चुके हैं और बहुत अच्छे किरदार निभाए हैं मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में। ममूटी, मोहनलाल, सुरेश गोपी उनके लीग में है, तो उनकी जो पॉपुलैरिटी वो भी है और उन्होंने भी काफ़ी काम किए हैं कम्युनिटीज़ के लिए, चैरिटेबल ट्रस्ट के माध्यम से चैरिटी किए हैं, काफ़ी सारे लोगों की सहायता किए हैं और वो सब उनकी जो दुआएँ हैं, माँ, माओं की दुआएँ, बहनों की दुआएँ सब उनको आई है और काफ़ी साल से प्रयत्न कर रहे हैं सुरेश गोपी जी और उनकी जो हार्डवर्क है और कार्यकर्ताओं का भी, जो त्रिशूर डिस्ट्रिक्ट और केरला के जो कार्यकर्ता हैं BJP के, उनके मेहनत का ही असर है ये मैं कहूँगी। और ऑफ कोर्स मोदी जी का जो प्रभाव है, मोदी जी सात बार आए थे केरला, सात से ज़्यादा बार आए हैं, रोड शोज़ किए हैं, उनके सारे रोड शोज़ में बहुत, बहुत अच्छे तरह से you know participation हुई है लोगों की तरफ से और यही मैं कहूँगी। और जो महिलाओं की जो पार्टिसिपेशन है चुनाव में, वो भी एक महत्वपूर्ण एक भाग लिया है ये जो जीत में।
अ, विनीता जी, एक सवाल है कि उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत का जो एक डिस्टेंस है वो लगातार कम होता जा रहा है, क्योंकि अब दक्षिण भारत में भी BJP अच्छा कर रही है और पूरी उसको प्राथमिकता दे रही है। क्या देखती हैं आप कि एक पूरा जो राष्ट्र प्रथम की भावना अब नॉर्थ से साउथ तक दौड़ रही है?
डेफिनेटली जो नेशन बिल्डिंग और नेशन फर्स्ट की जो प्रिंसिपल है हमारे भारतीय जनता पार्टी की और NDA की, वो एक फिलॉसफी बहुत अच्छे तरह से लोगों के मन में you know it has seeped in. और जो nation first party second and self last, वो वाली जो थियोरी है वो बहुत अच्छे तरह से स्लोगन बनी है हमारे यहाँ। और नेशन बिल्डिंग के प्रति जो राष्ट्र भाव के प्रति जो युवाओं की और महिलाओं के भाव खास करके हैं, वो एक सराहनीय बात है और उसी की वजह से, उसी की बुनियाद पर हम जीते हैं, जितने भी स्टेट्स हमने जीते हैं, मध्य प्रदेश हो या केरल हो, जो एक सीट मिली है, ये सब की बुनियाद यही है।
एक सवाल यह है कि जिस तरह से पवन कल्याण आंध्र प्रदेश में जिस तरह से उन्होंने विजय पताका फहराई है, केरला में भी फिल्मों का एक महत्वपूर्ण रोल मैं देख रहा हूं कि दक्षिण भारत में जो फिल्मी सितारे हैं उनको बड़ा प्रेम किया जाता है, प्रेम से भी ज़्यादा उनको जुनून के साथ चाहा जाता है, इसको कैसे देखती हैं?
हाँ, ज़रूर, डेफिनेटली। जैसे केरल में सेलिब्रिटी स्टेटस फिल्म किसी को भी नहीं मिलती। केरल एक एगैलिटेरियन सोसाइटी माना जाता है, सब लोग एक बराबर के हैं। तो लेकिन आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु में जो सेलिब्रिटी स्टेटस बहुत ज़्यादा है एक्टर्स और एक्ट्रेसेस, आपको पता ही है जो राजनीति में एमजीआर और उनके सब जो किरदार रहे हैं, उनके जो भाग रहे हैं, और एक्टर टर्न पॉलिटिशियन की जो हिस्ट्री रही है हमारे देश में अक्रॉस द कंट्री आप कह सकते हैं। अभी जो कंगना रनौत जी जीते हैं मंडी से, और वैसे बाकी सारे जो एक्टर्स, हेमा मालिनी जी जो लगातार जीत के आई है मथुरा, तो ये सब एक्टर्स में एक काबिलियत रहती है। मुझे लगता है काफ़ी सारे किरदार रोल प्ले करने के बाद उनकी एक वर्सेटैलिटी बनी रहती है और उनको लोगों से एक हमेशा एक टच रहती है, जो और लोगों की जो फ़ैन फॉलोइंग है उनकी और लोगों को सहायता करने की जो है उनमें, आई थिंक सारे एक्टर्स में लगभग सारे एक्टर्स में है, तो उसी वजह से शायद कनेक्ट हो पाते हैं लोगों से और इसी वजह से पॉलिटिक्स में सक्सेस भी मिलती है उनको।
विनीता जी का क्या संकल्प है? महिलाएं तेजी से आ रही हैं, नारी शक्ति वंदन अधिनियम जो है वो पारित हो गया है और महिलाओं को भी इस नई मोदी कैबिनेट में नया एक उनको चेहरों को जगह दी जा रही है, कैसे देख रही हैं एक विशेष रूप से महिलाओं को?
डेफिनेटली एक महिलाओं के लिए एक बहुत ही अच्छे मोमेंट है अभी नारी शक्ति वंदन अधिनियम के बाद तो बहुत ही ज़्यादा एम्पावर्ड हो गए हैं विमेन, और जो महिला मोर्चा जो भारतीय जनता पार्टी के विमेंस विंग है उनके माध्यम से भी काफ़ी कुछ काम हमने किए हैं। सेल्फ हेल्प, चाहे सेल्फ हेल्प ग्रुप महिलाओं को बढ़ावा देना या फिर महिलाओं तक पहुंचाने का BJP की जो फिलॉसफी है, और महिलाओं को काफ़ी सहायता मिली है हमारे जो कार्यक्रम से, और मातृवंदना योजना हो या उज्ज्वला योजना हो, सारे जो प्रोग्राम्स विकास के जो यू नो प्रोग्राम्स रचे हुए हैं मोदी जी के गवर्नमेंट में, सब विकास विमेन लेड डेवलपमेंट, नारी नारी नेतृत्व में कई की हुई विकास है या मोदी जी के प्रोग्राम्स की बुनियाद। इसीलिए महिलाओं को खास करके अभी बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं, अच्छे दिन आ गए हैं, और अभी आने वाले दिन में भी महिलाओं की जो नेतृत्व दिखा जाएगा। आई थिंक महिलाएं नेचुरली पॉलिटिक्स भी कर कर सकते हैं। जो पॉलिटिक्स जो लोगों के साथ जुड़ने की जो पॉलिटिक्स है वो महिलाओं में आई थिंक इन्नेट है, उनमें नेचुरली है उनके अंदर।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये विनीता जी कह रही थी कि एक नैसर्गिक प्रतिभा है राजनीति और नेतृत्व करने की, और मोदी सरकार में इस बात को महत्व दिया जा रहा है कि जब औरतें हर क्षेत्र में बेहतर काम कर रही हैं तो फिर राजनीति में क्यों नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे मेरे सहयोगी रविंद्र के साथ दीजिए अनुमति और आप बने रहें ब्रॉडकास्ट मंत्रा के साथ।